डॉक्टर के पास और गुरू के पास अपनी अकल नहीं लगानी चाहिए डॉक्टर ने कहा कि सिर्दर यह दबा खा लेना ठीक हो जाए मान लेते हो कि नहीं और डॉक्टर से भी कहो कि हम कैसे मानें कि सिर्दर ठीक हो जाए अरे भाई हम कर तो आपके कहने से क्यों माने अरे भाई ये दबा हो सकता है जहां बनी हो वहां गड़बड़ी हो यह तो पहले तो हम पता लगाएंगे कहां बनी और गड़बड़ी होई की नहीं सही बोलो और मरीज इसी खोज में निकल लिया आए तब तक मर्ज की कौन कहे मरीज भी बचेगा इसे लिए ज़्यादा आकल नहीं कुछ लोग आकल लगाते गुर्मों से ही बहस करें डॉक्टर से ही बहस करें डॉक्टर ने कहा कि देखो ये ये चीजे मत खाना और वो का कहें अच्छा डॉक्टर साब थोड़ी देर में आया लोकी तो खा सकते हैं हां ठीक फिर उतनी दो फिर लो और मुंग की दाल हाँ वो भी खा सकते और और परवन डॉक्टर ने कहा कि हद हो गए खा ले ना जा फिर और तो रही और बता उसने कहा कि हाँ तो रही भी खो थोड़ी देर और टिंडा तो डॉक्टर बुड़ा कि तुम हमारी खोपड़ी मत खाओ तुम्हें जो खाना हो सो खाओ एक मरीज से डॉक्टर ने कहा हलका भोजन किया करो अब उसने लगाई अपनी अकाल करो डॉक्टर ने कहा हलका भोजन तो हलका क्या मिट्टी पानी में हो तो नीचे बैठ जाती पानी उपर तो मिट्टी से हलका पानी मिट्टी के उपर तेरता है और पानी से हलका गी तेल पानी मिडाल दो तो उपर तेरता रहता है मिट्री से हलका पानी पानी से हलका घी तेल और घी तेल से हलकी पूरी वो तेल घी के उपर तेहरती उस से हलका क्या होगा बोलो ऐसा हलका भोजन करें तो बचेगा मारी इसलिए गुर्मों के ग्यान में भी अकल नहीं विश्वा सदगुरु वैद्य वचन विश्वासा